हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में Shashi with biology shiksha में। तो बच्चों आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बता हम आप सभी को बताएंगे viroids के बारे में कि what is viroids, viroids क्या होते हैं और ये कहाँ पर किसको इन्फेक्शन काज करते हैं और ये डिजीज़ कौन सा काज करते हैं। सबसे पहले हम बता देते हैं जो viroids होते हैं ये इस पर जो है ये केवल और केवल ये सिंगल सर्कुलर आरएनए के बने होते हैं या सर्कुलर आरएनए के बहुत स्मॉलेस्ट सर्कुलर आरएनए के ये मॉलिक्यूल्स से बने हुए होते हैं और इस पर भी इस पर कोई भी प्रोटीन का कोट नहीं होता है। तो याद रखेंगे इसको। तो यहाँ आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे viroids के बारे में। चलिए आइए जान लेते हैं viroids क्या होते हैं। Viroids की जो खोज किया था टी ओ डेनियर और उनके कुछ वर्कर्स थे, कुछ हेल्पर्स थे उनके, 1971 में इन्होंने डिस्कवर किया था। तो टी टी ओ डेनियर और उनके कुछ वर्कर्स थे जो कि 1971 में वायराइड की खोज किया और ये जो वायराइड था ये बहुत ही स्मॉलेस्ट इन्फेक्शियस एजेंट के नाम से ये जाना गया, यानी कि ये बहुत ही स्मॉलेस्ट होता है, बहुत ही छोटा होता है कि ये केवल आ, सिंगल आ, ये केवल सर्कुलर, बहुत ही स्मॉल सर्कुलर आरएनए का आरएनए मॉलिक्यूल से बना होता है और ये इन्फेक्शियस एजेंट होता है, यानी कि ये जो एक, इनका जो एज, ये जो viroids होते हैं ये इन्फेक्शन काज करते हैं। और पहली चीज़ तो ये यहाँ पर एक चीज़ और जान लेते हैं, जो viroids होते हैं ये केवल और केवल ओनली एंड ओनली सिर्फ प्लांट में ही ये इन्फेक्शन काज करते हैं, अदर अन्य ऑर्गेनिज्म ये इन्फेक्शन काज नहीं करते हैं। तो याद रखेंगे यहाँ पर इनकी खोज किसने किया था, यहाँ पर ध्यान देंगे। Discovered by T.O. Denier and co-workers in 1971 and are the smallest known infectious agent। और जो है ये सबसे छोटा इन्फेक्शियस एजेंट के रूप में जाना जाता है जो viroids होता है। एक चीज़ यहाँ पर क्वेश्चन और बनता है कि जो आ, कौन सा ऐसा वायरस है या कौन सा ऐसा इन्फेक्शियस एजेंट है जिस पर आ, जिस पर प्रोटीन कोट नहीं होता, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, viroids हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं यहाँ पर ये जो है बहुत ही मच स्मॉलर होते हैं, बहुत ही छोटे होते हैं। ठीक है, बहुत ही ये छोटे होते हैं यहाँ पर, ये नहीं होगा। The smallest genome of viruses and have no genes for encoding protein, और इन पे इनके पास कोई भी जीन्स नहीं होते हैं प्रोटीन को इनकोड करने के लिए। ठीक है, यानी कि जो प्रोटीन कोड है उसको इनकोड करने के लिए इसमें कोई भी जीन्स नहीं होते हैं। बाकी तो ये आरएनए जो सर्कुलर आरएनए मॉलिक्यूल्स है तो ये बना ही होता है खुद ही, खुद जो इसका ये जो ये पार्टिकल्स है या viroids है ये केवल आरएनए मॉलिक्यूल से ही बना होता है। तो मच स्मॉलर बहुत ही छोटा होता है, बहुत माइन्यूटली होता है, अन्य viruses की अपेक्षा बहुत ही स्मॉलेस्ट होता है, सबसे स्मॉलेस्ट ही बोला गया है इसको। तो much small much smaller smallest genome of viruses that have no genes for encoding proteins. ठीक है, आगे बात कर लेते हैं तो स्मॉलेस्ट और इन्फेक्शियस, और ये जो ये इन्फेक्शियस एजेंट है, ये स्मॉलेस्ट इन्फेक्शियस जो एजेंट है ये मल्टीप्लाई करता है ऑटोनॉमसली इन प्लांट सेल्स। केवल और केवल कहाँ पर ये मल्टीप्लाई कर सकता है? प्लांट सेल में। वो भी प्लांट सेल में कहाँ पर ये मल्टीप्लाई करता है, याद रखेंगे इसको, यहाँ पर आप याद रखेंगे ये कहाँ पर मल्टीप्लाई कर सकता है प्लांट सेल में, न्यूक्लियस में। कहाँ पर? न्यूक्लियस में ये मल्टीप्लाई करता है, ठीक है। तो ये जो स्मॉल इन्फेक्शियस एजेंट है जो कि Viroids है, ये केवल मल्टीप्लाई करता है, सेल्फ मल्टीप्लिकेशन करता है, ऑटोनोमसली अपने आप मल्टीप्लाई करता है। कहाँ पर करता है? ये प्लांट सेल के न्यूक्लियस में करता है। और एक चीज़ और भी जान लेंगे कि जो Viroids होते हैं सिर्फ और सिर्फ ये प्लांट को ही ये इन्फेक्ट करते हैं, प्लांट को ही ये में ही ये डिजीज काज कर पाते हैं या डिजीज काज करते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं। अब आगे अगर हम देखें तो इसके जीनोम के बारे में बात करें तो यहाँ पर they consist only small circular RNA molecules. ये केवल और केवल यहाँ पर small circular RNA molecule molecule को ही ये कंसिस्ट करता है। देखिए इसमें केवल और केवल जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो सर्कुलर आरएनए मॉलिक्यूल होता है, यानी कंसिस्ट करते हैं। बहुत ही स्मॉल होता है, बहुत ही माइन्यूटली होता है। Too small to code for even, too small बहुत ही छोटा होता है, बहुत ही स्मॉल कोडिंग करता है for even one small protein. केवल और केवल एक स्मॉल प्रोटीन को, बहुत ही स्मॉल माइन्यूटली प्रोटीन को ये इनकोड करता है या कोड करता है। Code for even one small protein and therefore lack of lack a protein coat. और इसमें जो है प्रोटीन कोट क्या होता है, लैक होता है, नहीं एब्सेंट होता, प्रोटीन कोट से ये नहीं बना होता है, याद रखेंगे ये चीज़। तो विदाउट प्रोटीन कोट कौन सा है, कौन सा ऐसा वायरस है, कौन सा है वो, तो वो है हमारा Viroids. तो Viroids में कोई भी प्रोटीन कोट नहीं होता है, लैक ऑफ प्रोटीन कोट होता है Viroids जो होते हैं, ठीक है, बहुत ही स्मॉलेस्ट होते हैं। Viroids इन्फेक्ट ओनली प्लांट, ये केवल और केवल प्लांट को ही इन्फेक्ट करते हैं जो Viroids होते हैं। And many of the them and many of them causes disease, और बहुत सारे यहाँ पर डिजीज काज करते हैं प्लांट को। तो Viroids जो होते हैं ये प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं और बहुत सारे ये डिजीज काज करते हैं प्लांट में, ठीक है, याद रखेंगे इसको। They have they have not yet been detected in any other kind of organism, ठीक है, इनको केवल प्लांट में ही डिजीज काज करते हुए इनको देखा गया है, अन्य ऑर्गेनिज्म में इनको डिटेक्ट नहीं, अभी तक नहीं डिटेक्ट किया गया, देखा नहीं गया है।
अन्य ऑर्गेनिजम्स में। Viroids replicate in the nucleus of plant. ये पहली चीज़ भी, पहली बार में भी हमने बताया कि जो viroids होते हैं ये प्लांट को ही ये इन्फेक्ट करते हैं और जो मल्टीप्लाई करते हैं या मल्टीप्लिकेशन जो करते हैं अपना सेल्फ जो ऑटोनोमस मल्टीप्लाई करते हैं या रेप्लिकेट जो करते हैं वो प्लांट सेल के कहाँ पर ये मल्टीप्लाई करते हैं, न्यूक्लियस वाले पार्ट में ये या न्यूक्लियस में ये मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, I hope आप लोगों को ये समझ में आ रहा होगा। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए। अगर चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को, ठीक है, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए, ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो टीओ डेनियर डिफाइन 1979, ठीक है, टीओ डेनियर ने क्या डिफाइन किया यहाँ पे, आ, क्या डिफाइन किया था इन्होंने, viroids as low molecular weight nucleic acid that are present in certain organisms affected with specific maladies. ठीक है, मेलाडाइज। तो टीओ डेनियर जो थे इन्होंने 1979 में, उन्नीस, यहाँ पर 1979 में इन्होंने डिफाइन किया, viroids को डिफाइन किया इन्होंने। क्या कहा उन्होंने कि जो low molecular weight nucleic acids that present in certain organisms affected with specific maladies. तो यहाँ पर मेलाडीज, यहाँ पर उन्होंने ये डिफाइन किया कि ये जो viroids होते हैं ये इसका मॉलिकुलर वेट बहुत ही लो होता है और ये केवल nucleic acid, single nucleic acid के ही बने होते हैं और सर्कुलर आरएनए मॉलिक्यूल के बने होते हैं that are present in certain organism, और ये बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स में प्रेजेंट होते हैं और affect, affected with specific maladies, और ये अफेक्ट करते हैं कोई स्पेसिफिक मालाडीज को ही। ठीक है, they replicate autonomously in the host, they replicate autonomously in the host, ठीक है, इन दी होस्ट प्लांट। और ये जो है अपना होस्ट किसको बनाते हैं, प्लांट को, और उसी में ये ऑटोनोमसली रेप्लिकेशन करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं। होस्ट को किसको बनाते हैं, प्लांट को, यानी कि होस्ट क्या होगा इसका, प्लांट होगा। And causes the appearance of the characteristic disease syndrome, और बहुत सारे यहाँ पर ये डिजीज काज करते हैं। प्लांट सेल में ऑटोनोमसली रेप्लिकेट करते हैं और ये प्लांट में ही आ, बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक सिंड्रोम यानी डिजीज लाइक सिंड्रोम ये काज करते हैं। They are not encapsulated, और ये चीज़ तो पहले ही बताया गया कि ये कैप्सुलेटेड नहीं होते हैं। कैप्सूल जो इसका जो आउटर कवरिंग एनवलप होता है यानी कि प्रोटीन जो होता है उसमें लैक होता है, इसमें पाया नहीं जाता है। तो they are not encapsulated and are highly resistant to heat and ultraviolet and ionizing radiation.
और ये जो है इनकैप्सुलेटेड होते हैं। इनकैप्सुलेटेड कहने का मतलब इसमें लैक ऑफ प्रोटीन कोट होता है, यानी कि इसमें प्रोटीन कोट नहीं होते हैं, ये नेगलेक्ट ही होते हैं, खाली होते हैं। एक सिंगल, ये केवल आरएनए मॉलिक्यूल के, सर्कुलर आरएनए मॉलिक्यूल के ही बने होते हैं और ये हाईली रेसिस्टेंट होते हैं किसके प्रति, हीट के, अल्ट्रावायलेट एंड आयोनाइजिंग रेडिएशन के प्रति ये ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा ये रेसिस्टेंट होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर देख लेते हैं और Viroids जो होते हैं ये आ, आ, सात प्रकार के डिजीज कार्य करते हैं जिनको यहाँ पर देखा गया है। तो in all seven viroids have been establish to date. तो यहाँ पर देख सकते हैं कौन कौन से यहाँ पर Viroids हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जिसमें फ्री आरएनए होता है, विदाउट प्रोटीन कोट होता है। फ्री आरएनए कैसे होगा, सर्कुलर आरएनए मॉलिक्यूल से बने होंगे। Viroids होंगे सर्कुलर आरएनए मॉलिक्यूल से बने होंगे। ठीक है, विदाउट प्रोटीन कोट याद रखेंगे, इसमें कोई भी प्रोटीन कोट नहीं होता है। Namely potato spindle tuber viroid, यहाँ सातों डी, यहाँ पर सातों आप यहाँ पर देखेंगे सेवन वायराइड have been establish, यहाँ पर सात प्रकार के वायराइड यहाँ पर इस्टेब्लिश किए गए हैं। तो यहाँ पर देख लेते हैं, पहला है यहाँ पर potato spindle tuber tuber viroid. तो यहाँ पर एक एक करके सारे वायराइड के डिजीज यहाँ पर देख लेते हैं। पहला यहाँ पर पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर वायराइड। तो यहाँ पर जो है वायराइड जो है ये पोटैटो में यानी पोटैटो यानी कि आलू में आपके ये स्पिंडल ट्यूबर डिजीज काज करते हैं। ठीक है, तो पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर वायराइड हो गया। दूसरा यहाँ पर सिट्रस एक्जोकॉर्टिस वायराइड, सीईवी इसको बोलते हैं, तो सिट्रस एक्जोकॉर्टिस Viroids हो गया। इसके बाद बात करते हैं तो आगे यहाँ पर क्रिसेंथेमम क्लोरोटिक मोटल वायराइड। तो यहाँ पर हम बात कर लेते हैं अगला जो डिजीज काज करते हैं क्रिसेंथेमम क्लोरोटिक मोटल वायराइड। अगला जो इसका डिजीज है वायराइड के द्वारा फैलने वाला या वायराइड के द्वारा काज कर होने वाला जो डिजीज है वो कौन सा है यहाँ पर क्रिसेंथेमम स्टंट वायराइड। अगला है यहाँ पर कोकोनट कडंग कडंग वायराइड। अगला है यहाँ पर cucumber pale fruit viroid and hop stunt viroid. तो यहाँ पर सात प्रकार के यहाँ पर वायराइड से काज करने वाले या वायराइड से होने वाले प्लांट डिजीज यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पूरी तरीके से। तो ये सातों है। पहला चीज़ है, पहला कौन सा यहाँ पर पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर वायराइड। दूसरा है सिट्रस एक्जोकॉर्टिस कॉर्टिस वायराइड, सीईवी जिसको बोलते हैं शॉर्ट फॉर्म में। Chrysanthemum chlorotic mottle viroid, chrysanthemum stunt viroid, coconut cadang cadang viroid, cucumber pale fruit viroid and hop stunt viroid. ठीक है, तो ये सभी जो है आपके डिजीज हो गए हैं, हो गए। ठीक है, अब यहाँ पर थोड़ा सा हम पिक्चर आपको दिखा देते हैं किस तरीके से होता है।
आप यहाँ पर आई होप आप लोग को दिख रहा होगा अच्छे से, ध्यान से देख, आप इसको देख सकते हैं। आप यहाँ पर इसके लीफ को आप देखिए, लीफ में यहाँ पर ये इफेक्ट हुआ है, लीफ को इन्फेक्ट किया हुआ है। आप यहाँ पर देख रहे हैं ये येलो येलो कुछ पार्ट आपको दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर कहीं कहीं येलो येलो है ज़्यादा से ज़्यादा, और इस तरीके से फूल गया है, ठीक है। तो ये देखिए ये सब वायराइड के ही इन्फेक्शन है। यहाँ पर आप देख रहे हैं ये पूरी तरीके से ये येलो येलो यहाँ पर भी हो गया है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख रहे हैं ब्लैकिश ब्लैकिश कुछ हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से ये जो है ये वायराइड के इन्फेक्शन है। आप फ्रूट में आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप फ्रूट में भी देख सकते हैं इस तरीके से यहाँ पर स्पॉटेड स्पॉटेड आपको दिखाई दे रहे होंगे इस तरीके से, और कुछ यहाँ पर आप दिखा देख पा रहे होंगे। और ये आपका यहाँ पर देखिए पोटैटो है। स्पिंडल अगर बात करें तो यहाँ पर ये देखिए ट्यूबर इस तरीके से यहाँ पर फूल सा जाता है। तो ये जो है आपका, ये जो है आपका क्या हो जाएगा यहाँ पर वायरस से इन्फेक्ट किए हुए सारे डिजीजेज आपको यहाँ पर कुछ फॉर्म में आपको देख, आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारे डिजीजेज हैं आपके Viroids के, जो कि केवल प्लांट को ये इन्फेक्ट करते हैं, अदर ऑर्गेनिज्म में इनको डिटेक्ट नहीं किया गया है, ठीक है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो Viroids आपका यहाँ पर जितना हमें बताना था, जितना उस आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो हमने वायराइड के बारे में बता दिया है। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में आपको हम प्रियॉन्स के बारे में बताएंगे, ठीक है। वो भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके एग्जाम के लिए शॉर्ट नोट में भी पूछा जाता है और competition वाले एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो याद रखेंगे आप लोग। नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को हम प्रियॉन्स के बारे में बताएंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आप लोग को वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो समझ में आ रहा है, पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिए ऑल पर क्लिक करके, ठीक है, जिससे आने वाले नए वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आज के वीडियो में बस इतने ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।